Hello friends, welcome to Technical Ansari तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप अपनी वीडियो को compress कर सकते हैं भिना उसकी quality को reduce किये भिना यानि कि उसकी quality आपके बिल्कुल भी खराब नहीं होगी जैसे कि पहलेती वैसे कि वैसे ही रहेगी और आप अपनी वीडियो को बहुत ज़्यादा compress कर सकते हैं अगर आपकी वीडियो 200 MB की है तो वो सिर्फ 13 या 12 MB की वीडियो में compress हो जाएगी और उसकी quality विल्कुल भी reduce नहीं होगी मैं आपको पूरा इसमें चेक करा दूँँगा compress करने से पहले और compress करने के बाद में तो यह यूटिवर्स creators के लिए बहुत अच्छी हो सकती है क्योंकि हम लोग जब वीडियो को बनाते हैं तो हमारी वीडियो को size बहुत ज़्यादा हो जाता जिससे कि हमें upload करने में काफी problem होती है क्योंकि बहुत ज़्यादा time consume होता है जब हम उसको upload करते हैं तो अगर हमारी वीडियो जो है compress हो जाएगी तो हम उसको जल्दी ही upload कर पाएंगे तो यह YouTube creators के लिए बहुत अच्छी हो सकती है खास तो पर जो कि जिनके पास की slow internet की problem होती है वो लोग तो यह software बिल्कुल आपको free मिलेगा तो इसका link में नीचे आपको description में देदूँगा आप महां से इसको download कर सकते हैं तो इस software का नाम है handbrake तो जैसा कि आपको मैं दिखा दूँ कुछ इस तरीके से इसका interface आपको देखने को मिलेगा बहुती simple interface है तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरीके से इसको compress कर सकते हैं तो यहां मैं आपको एक clip है जोगो उसको compress कर कर सकते हैं तो उससे पहले मैं आपको उसका size च आपको दिखाई दे रहा है और यह कंप्रेस होने के बाद में बहुत ही ज्यादा छोटी हो जाएगी लगभग 12 या 13 में हो जाएगी तो आपको इसमें करना गया है कि सिंपल ही या तो आप इस वीडियो को ड्रेग ड्रॉप कर दीजिए इस सॉफ्टेर के अंदर या फिर फाइल को अपनी सेलक्ट कर लिया है अब यहां पर देखिए आपको यह व्राउज का एक ऐस दिखाई देगा आप अगर यह very fast पर करेंगो तो यह फिर बहुत ज़्यादा compress कर देगा आपकी वीडियो को तो इतना नहीं एक normal आप इस पर रखिए जिस पर कि इसकी default setting है और इस पर काफी अच्छा यह काम करता है और इसके बाद में आप इसको default रहने दीजिए आपको कहीं भी कुछ भी changes नहीं करने यह सब कुछ अपने आप ही हो जाएगा इसमें आपको सीधी यहाँ पर देखे start in code का option दिखाई देगा आपको इस पर click कर देना है तो यह कुछ ही दिर में आपकी जोगर वीडियो को compress कर देगा तो यहाँ देखे वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगे तो इसलिए मैं इसको यहीं पर stop कर देता हूँ और मैं आपको वो दिखा देता हूँ जो मैंने compress पहले से इसके दोरा करके रखी है तो यहाँ देखे यह जो दूसरी है look back to नाम से clip यह देखे इसका size आप देख सकते हैं सिर्फ 12 MB 12.2 MB में इसको compress कर दिया गया है इसकी अगर properties दिखा दूँ मैं आपको तो यह देखिए यह सिर्फ 12 MB में इस clip को इसने कर दिया है और इन दोनों वीडियो को मैं आपको अभी विल्कुल फ्ले करके दिखा देता हूँ आप इनकी quality देख सकते हैं इनकी quality विल्कुल भी खराब नहीं हुई है जैसे कि मेरी original quality थी same बैसी की बैसी है और वीडियो बहुत ज़्यादा compress हो चुकी है अब देखे इस अगर 2500 MB की वीडियो को मैं compress किये बिना अगर YouTube पर upload करता हूँ तो यह लगबा 10-15 मिनट ले ले लेती है क्योंकि मैं GeoNet यूज करता हूँ और अगर मैं इस 12 MB की फाइल को upload करता हूँ तो यह मुस्किल से 2 मिनट भी नहीं लेती है YouTube पर update होने के लिए तो आपके काम बहुत ज़्यादा आ सकती है आप अगर YouTube Creator है तो यह फिर आपके पास अगर hard disk की size की कमी है तो आप इसमें compress करके रख सकते हैं I hope कि आपको यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे like कीजिए अपने दोस्तों को भी बता सकते हैं ता कि वह भी वीडियो को compress करके रख सकते हैं और इसी तरी की और वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe करना मिल्कुल भी मत भूलिया क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरी की वीडियो लेकर आता रहें